नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है टेकरीबान इस यूट्यूब चैनल में तो आज यह सुड़ा हम डिसकस करने वाले यह सबसे जादा बेटर कोन सा लग रहा है तो हम इसी टॉपिक पर डिसकस करने वाले सबसे पहले लांच देट प्राइजिंग की बारे में बात कर ले थे तो वन प्लस एट फोर्टीं फोर्टीं तेप्रिल या फिफ्टीं तेप्रिल को लांच होने वाला और इसकी इंडियन रुपीज हो सकती है वन प्लस एट लाइट के जो लांच डेट एक्सपेक्टेड वो यह यह जूले 2020 तक आ सकता है यह फोन जूकि इसमें मेडिया टेक का चिपसेट यूज करने वाला है वन प्लस और मीडिया टेक एक चाइनिस मैनुफेक्ट्टर प्रोसेसर यह तो मुझे लगता है कि जो कोरना वाइरस आउट ब्रेक हुआ है इसके विए से चालो है मीडिया टेक के प्रोसेसर से इसलिए वन प्लस एट लाइट का जो लांच डेट वो डिले हो रहा है अगर हम प्राइजिंग की बात करें तो इसमें 31,000 यह 33,000 के बीच में फोन आ लेतों मुझे लगता है 1 plus 8 लाइट की थर्टी टू यह 33,000 हो सकती है तो मानके चलतें 1 plus 8 लाइट के 33 है एन प्लस एट की जो प्राइजिंग वह 40,000 है तो गैप 7,000 हो जाता है तो यह क्या यह 7,000 गैप जिस्टिफाइब करता है 1 प्लस एट के लिए if we compare it with 1 प्लस एट लाइट तो जो क्या इसके मेजर डिफरेंस है तो लिए हम एक एक करके जान लेते स्कूर्ष साय स्कूर्य होगी 1 प्लस एट में 1 प्लस एट लाइट से 20 जो मेजर चेन्ज है वह यह 120 है कारे प्लस एट में देखनेकों मिलनेवालाज में 90 होट्स का रिफ्रेश रेट हमें one plus eight light में देखने को मिलने वाला तो यह एक मेजर चेंज है one plus eight में जो थोर्ड चेंज है वह यह इसका जो स्टैंड़ परफॉर्मेंस रहने वाला वन प्लस एट का इसमें हमें स्नैपड्राइग के 865 वाले लेक्टेसी जबर妳फ से 65 देखने को मिलने में मेडियाय व्च्छी औरे मेक्ट्र यह मेडीय त्यूमैर फिरक्रियाय तो प्रोसेसर जाधा पावरार्फुल होते जो नेक्स चेंज़ गूफ थाटी तू मेगा पिक्सल का हमें फ्रन्ट कैमे घ्रक क्यामरा देखनेगे इस प्ल्ख एट में और फ्लक्राइट में और उट्ख लाइट में 16 में में सिक्ट्रीट में इस फेटने को मिलने वाला और प्लस यह लगा व जो मिडल में होगा इ तो नेक्स चैंजेंज वो तो डिपर्ट्म ने हो सकता है यह का में चैंग एक मेया पिकसरा की मेरा ने कोुषिoles सकता है कि चैंगे में चैंगेम तो यहीं हम सकता है यह है्छ वण बीच्वी यहीं के tangled चैंग हो सकता है यह और फूल प्लस ग penalty मेरा नै को स्कुल मेरा जोह जा हमें Quad HD Plus देखने को मिलने वाला है तो जो नेक्स चेंज है वह आमें IP 53 वाला रेटिंग देखने को मिल सकता है है तो जो दोस्तो मेजर चैंज है जो मैटर करता है जो । का ऊचन चेंज है और जो सेब्सकार्शन क्यूस्पार के हुआ वह यह तो नंबर वन कारूब्लच हारसे रिफ्रिस रेट रेटर वन प्लस indicates को मीलता है और जो सेकेंड चींज जो मेजर चींज वह यह स्नापड्राइगन का 865 हमें 1 प्लस 8 में देखने को मिलने वाला है और जो थर्ड जो मेजर चींज यह वन प्लस 8 में हमें जो बेटर कैमेरा जेखने को मिल सकते बोथ फ्रंट एंड बैक की बात कर रहा हूं इस कंपर्ट टू बन प्लस 8 लाइट क्योंकि इसमें हमें 64 मेंगापिक्सल का कैमेरा देखने को मिल सकता है और बन प्लस 8 में में 48 में पिक्सल के साथ भी लॉंच होते तो भी बन प्लस 8 में हमें जो ज्यादा अच्छा इमेज प्रोसेसिंग और सुफ्ट यह से बाकी जो माइनर चेंज है वो कर्व डिस्प्ले और आई पी रेटिंग यह दोनों जो सब परस्नल प्रेफरेंस पे चले जाते हैं कि बहुत साथ लोगों को कर्व डिस्प्ले पसंदे क्योंकि थोड़ा फीच्योरिस्टिक नजर आते हैं लेकिन बहुत से लोगों को फ् नहीं होते जैसे कहते बहुत सब्सक्राइब के प्रोसेसर जादा है कि अगर इसके पता आप आप निचे कमेंट कर देना लेकिन अगर ये वणप्लेस एट लाइट में के 855 855 प्लस दे देते तो मुझे लगता है कि ज्यादा अच्छा रहता है मीडिया टेक 1000 एसोसी से तो ओवर आल दोस्तों वन प्लस एट लाइट एक अच्छा बढ़िया स्मार्ट फोन है लेकिन लाउंच होने में थोड़ा यह टाइम लग रहा है अगर आप बाय करने के बर में सोच रहते तो आपको जुले तक वेट करना होगा जुले में यह फोन लाउंच हो सकता है क्योंकि बहुत साई लीक्स की यही सजेस्ट करें कि वन प्लस एट लाइट जूले में लाउंच होने वाला है आपको कौन सा फोन बेटर लगा है दोने स्मार्ट फोन में तो आप उसे नीचे कमेंट सेक्षिन में जरू कमेंट कर देना आपके पास कोई भी टॉपिक है वन नोटिफिक्षिन बिल्को अन कर लिए